कि नवस्कार बच्चों पिछली वीडियो में आपने सिंख्याएं बनाना सिखा और करम में लगाना सिखा वस्तों गिनना सिखा अब हम इस कर्म को दुबारा करते हैं देखिए आठ एक सिंख्याओं को करम में लगाना है अपने अगया ग्यारा अगर क्या एगा पूरी करो तो अथ के बात ग्यारा यानिकी 90 चोट गरागया अब आपने क्या करना है 12 तेरा चोड़ कर तोड़ा फिर पंद्रा सोड़कर सत्रा ठारा उन्नी छोड़कर बीस इस तरह से आपने एक गिंती सो तकी गिंती आप यहां पर पूरी करें ठीक है बचो ओर देखें कि पंद्रा कि बीस गिंती पूरी करो इसी शाल से कि पंद्रा की बाइट छोड़ दिया शुला सत्रा ड्राव इंटी इंस आगया एकिस बाईस तरी तेस चोड़ने पीछब में पिछ्पें पर किंद्रा चोड़ने चाहिए चुड़ने हैं च्पशन श्बिस ताई चाहि उन्य चोड़कर टीस आए तिस सब्सक्राइब फिर इ इस प्रकार से पहले बड़ी संख्या लगाई, फिर छोटी संख्या लगाई, क्या कहते हैं इस करम को, पहले बड़ी, फिर छोटी, पहले बड़ी, फिर छोटी, तो पहले बड़ी, नीचे उतरेंगे ना है, यह क्या उतरता करम हमारा, क्या हुआ है, उतरता करम, यहने कि गञते करम में लगाए हैं। को गटे कर लगाएंगी बडहेंके पहले सबसे बढ़ी लिखाएंगे हैं। इसमें एक मंडल एक मंडल दो बंस बन बनद वाली बडिया, वद्वाली हैं। सबसे पहले ही रापर है। उसके बढ़ और फेले हीं एक एक बंदल, एक बंदल, दो बंदल, तो यह दो जोटी है न, एक बंदल दो खुली वस्तु, एक बंदल पाच वस्तु, तो बारा जोट्टा है, 15 और 27, चलिए एक स्वाल और देखते हैं, एक दो स्वाल करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा एक करम, संख्याव करम, 30, 20, 40, गटना करम, गटना करम का बतलो ऐसे गटना है, नीचे गटना है, नीचे की तरफ आना है, बढ़ना करम उपर की तरफ बढ़ना है, गटना तो नीचे आना है, ऐसे, बढ़ना है उपर की तरफ ऐसे, यह बढ़ना और यह गटना, तो बढ़ना करम, गटना करम लिखने कि घले अपने बढ़ाएगी तीन बंडल दो फेसा, भातना और थार दो बंडल और और अगन इसके को अ normalmente अको सटेंट इसी प्रिकार से आप संख्याओं के करम में लिखे और कट्वी किंति के वाद्धम से संख्याओं के बारे में और दीक्री साथ से जाने